हलो में विल्कम बैक दोस्तों कैसे है आप सब आज में आपके लिए लाई हूँ चिससे एक नई सीरीज जिसका नाम है विल्डरनेस ये 2023 में रिलीज होने वाली एक बहुत ही दिल्चस्त सीरीज है तो चलिए बिना और किसी देरी के शुरू करते हैं आज की एक्स्प्लेनेश चल देती है और यहीं से शुरू होती है लिव की कहानी ये पूरी स्टोरी एक अलग स्टाइल में बताई गई है यहाँ पूरी नेरेटिव लिव की है यानि कहानी हम लिव के मों से संते हैं और होते हुए भी देखते हैं पहले सीन में हमें लिव देखती है और वो बताती ह कि अगर कोई उन्हें उस दिन देखता तो उनसे नफरत करता वो लोग एक perfect couple थे charming husband, loving wife और दोनों ही एक दूसरे से किया हुआ वादा निवा रहे थे वो लोग एक open hood car में कहीं जा रहे होते हैं और तभी हमें एक बच्ची दिखाई जाती है flashback में जिसके parents पीछे लड़ रहे थे और उसकी मम्मी आके उसका बोड़े केक फेक देती है ये बच्ची असल में live होती है हमें यहाँ live की आवाज भी आती है और वो बोलती है कि वो बच्पन से ही चुप रही है और जैसे ही उसको कहा जाता था वो वैसे ही करती थी वो सीन में हमें दिखाया जाता है कि live के पापा किसी और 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 वो live देख लेती है इससे समझाता है कि इसी वज़े से उसकी parents में जगरा हो रहा था फिज लिफ बताती है कि इन सब के बाद वो उल से मिली और वो pretend करना बंद कर दी यानि फाइनिली वो अपनी तरह से रह पाती अपनी तरह से जी पाती थी पर वो ये कहती है कि ये सब तो वो गलत सोचती थी जिसका कारण हमें बाद में पता चलेगा लिफ कहती है कि उसके कानों में बस एक ही चीज सुनाई दे रही है जो उसकी ममी ने उसको बताया था और उनकी भी ममी ने उन्हें बताया था ऐसे ही पुरे जनरेशन वाइस सारे ममी अपनी बेटियों को बताते आई है और अब सब कोई उसके कान में कोरस में कह रहे हैं कि कुछ भी सेफ नहीं है इसके बाद सीन चीन जोके हमें नौ महीने पहले की एक फ्लैश बैक दिखाई जाती है जहां लिव और विल यानि उसका हस्बेंट एक न्यू अपार्टमेंट में शिफ्ट करते है विल लिव से पोच्छता है कि तुम्हें ये अपार्टमेंट पसन तो आया ना तब वो कहती है कि मुझे तो विश्वाश ही नहीं होता कि ये मेरी लाइफ है इसके बाद वो लोग रात को एक पार्टी में जाते है जहां विल सबको अपने वाइफ से इंट्रियूस करा देता है उसी पार्टी में वो बॉनी से मिलती है वहाँ वो लोग बात चीत करते हैं और बॉनी उससे कहती है कि उसकी हजबेंट उस पर चीट कर सकता है और इसी लिए उसे कोई काम करना चाहिए ताकि वो डिपेंडेंट ना रखे लेकिन लिव ये सब नहीं मानती है फिर बाद में वो लोग इंटिमिट होते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं उनके दिन खुशे से बीत रहे होते हैं तभी विल को एक बिसनेस ट्रिप के लिए जाना पड़ता है क्रिसमस में लिव एक बहुत फैंसी डिनर के तैयारी कर रही होती है क्योंकि उसी दिन विल वापस आने वाला था और इसी दिन सब कुछ बदलने भी वाला था वो अपने मम्मी के साथ बात करते-करते खाना बना रही थी उसकी मम्मी भी उसको कहती है कि ध्यान से रहना, अपनी हस्बेंट कभी ध्यान रखना क्योंकि men cannot be trusted, यानि मर्द पे कभी विश्वाश नहीं किया जा सकता है Liv फिर से ये सब बाते टाल देती है और कुछी देर बाद Will भी वापस आता है और वो दोनों एक अच्छी मॉमेंट सेलिबरेट करते है अचानक से Will के फोन में एक टेक्स आता है और Liv वो देख लेती है तभी लिव को समझ आता है कि Will उस पे चीट कर रहा है Will का एक अफेर चल रहा है किसी सीप पारकर के साथ और ये देखके लिव बहुत टोट परती है लिव बहुत कुछ बोलना शुरू करती है और Will उसको समझाने की कोशिश करता है कि ये बस इत गलती थी बस एक रात की गलती लेकिन लिव समझने को तैयार नहीं थी वो Will को घर के बाहर बंद कर दीती है और खुद घर में बहुत रोती है उसको ये सूच के बहुत बुरा लगता है कि उसके पापा जैसे उसके ममी के साथ चीट किये थे वैसे ही Will ने भी उसके उपर चीट किया और वो ये कहा था कि वो कभी उसके पापा जैसा नहीं बनेगा लिव एकदम से तूट परती है फिर कुछ दिर बाद लिव पे बाहर जाती है एक लब में एक दोस्त के साथ बैट कर वो ड्रिंक कर रही होती है फिर कुछ दिर बाद घर वापस आके फिर से वो ड्रिंक करने लगती है और सब कुछ विखर देती है ऐसे ही कुछ दिन बीत रहे थे लिव को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसको क्या करना चाहिए क्या उसे डिवोर्ज लेना चाहिए या फिर विल को फिर एक मौका देना चाहिए वो कुछ छमज नहीं पा रही थी फिर दो तेन दिन बाद लिव अपने रूम में बैट के ड्रिंक कर रही थी विलियम आके बाहत दर्वाजा खट-कटाता है लेकिन लिव वो दर्वाजा नहीं खोल रही थी विलियम को अंदर भी नहीं आने दे रही थी तब विल दर्वाजे के नीचे से उसको दो टिकेट दी वो टिकेट एक्चिली एक ट्रिप के थी जो लिव हमेशा से जाना चाहती थी फिर लिव जाके दर्वाजा खोल देती है विलियम आंदर आते ही उससे फिर से माफी माँगना शुरू करता है और कहता है कि प्लीज इसको और एक चांस दे दो तब लिव कहती है कि क्या तुम मुझे रिश्वत दे रहे हो तो विलियम कहता है कि नहीं मैं बस अपने रिलेशन्शिप को ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ कुछ दिर सोचने के बाद लिव उसको हग कर लेती है और ऐसा लगता है कि लिव उसको माफ करने के लिए तैयार है लेकिन असलियत में वो नहीं है लिव एक्चिले रिवेंच लेना चाहती है और इसी वज़े से वो ट्रिप में जाने के लिए तैयार हो जाती है इस रोट्ट्रिप के तीन हफ़ती पहले लिव और विल एक ही साथ रहना शुरू करते हैं जैसे वो पहले रहा करते थे निफ को इस घरना के बाद एक बहुत बड़ी ट्रस्ट इशूज हो गए थी और वो विल का हर एक आक्शन चेक करता था एक दिन वो विल के लाप्टॉप लेके बैठती है और देखनी के पोशिश करती है कि कहीं विल्यम कुछ करतो नहीं रहा है और वहीं उसको सी पारकर नाम की एक लड़की की बहुत सारे इमेल्स मिलती है और एक वीडियो भी मिलती है जिससे ये पतर चलता है कि विल बहुत दिनों से लिफ पर चीट कर रहा था लिफ ये सब देखके कुछ विश्वास नहीं कर पा रही थी ठिक तभी विल वापस आता है तो लिफ जल्दी से लाप्टॉप चुपा देती है और फिर विल ऐसा बिहेव कर रहा था उसके साथ कि कुछ हुआ ही नहीं है वो खाना बना रहा था लिफ का ध्यान रख रहा था सब कामों में भी मदद कर रहा था जैसे कि वो दुनिया का बेस्ट हस्बेंट हो लेकिन असलियत अब लिफ के सामने थी ये सब जानने के वावजूद लिव विलको कुछ नहीं बोलती है क्योंकि अब उसको रिवेंज लेना था और यही रोट ट्रिप पे जाके लेना था फाइनली वो लोग रोट ट्रिप के लिए निकल पड़ती है और हमें फिर से वो पहली वाले सीन दिखाई जाती है जहां पर वो दोनों गारी में बैट कर जा रहे होते हैं और लिव के दिमाग में ये सब ख्याल चल रहे थे फिर बीच में वो लोग एक जगा पर रुखते हैं जहां पर एक उची क्लिफ जैसी जगा थी वो लोग सीन को एंजोई करने के लिए गारी से उतर कर थोड़ा आगे जाकर रुखते हैं यहां पर वो दोनों क्लिफ से नीचे देख रहे थे आसपास की सिनेरी और ये क्लिफ देखने में बहुत है डेंजरिस लगता है अगर कोई एक बार गिरे तो वो बचेगा नहीं और लिफ को यही पर ऐसा लखता है कि वो विल्यम को धक्का मार दे और ये एक परफेक्ट आक्सिडेंट जैसे दिखेगी लिफ विल्यम को धक्का मारने ही वाली होती है कि तभी एक औरत पीछे से उन लोगों को बुलाती है वो औरत एक स्ट्रेंजर थी और वो यहाँ पर खो चुकी थी इसलिए एक राइड मांग रही थी इसके बाद विल्यम और लिफ एक रिस्टरॉन में जाते हैं जहाँ पर वो खाना खा रहे होते हैं और लिफ उसको थोरी से टॉंट करता है पर विल्यम कुछ नहीं कहता है क्योंकि गलती उसी की थी इसके बाद वो लोग हाइकिंग के लिए निकलते हैं वो लोग जंगल में घुसने ही वाले होते हैं कि तभी वहाँ पर कारा आती है और ये साफ साफ पता चलता है कि कारा विल्यम को फॉलो करती हुई आई है लेकिन इस बार करा अकेली नहीं थी उसके साथ उसका बॉइफरिंड भी था लिफ कारा को देखके समझ जाती है कि ये ही वो औरत है जिसके साथ किलियम का अफेर चल रहा था पर लिफ इन लोगों को कुछ नहीं कहती है और वो ऐसे बिहेव करती है कि वो इसको कभी देखी ही नहीं है और इसके बारे में कुछ नहीं जानती है लेकिन असलियत तो ये है कि वो वीडियो मिलने के बाद लिफ ने कारा को स्टॉक किया था वो उसको पीछे जाया करती थी उसके जिम, उसके क्लब, सारे जगाओं पे उसको फॉलो किया करती थी लिव एक्चिली में ये बात मान नहीं पा रही थी कि विलियम उसकी उपर चीट करेगा उसको ऐसा लगता है कि सारी गलती कारा की है लेकिन असलियत में लिव को पता है कि नहीं गलती विलियम की भी है इस ट्रेल पे विलियम को देखकर कारा आगे आती है बात करने के लिए साथ में उसका बॉइफ्रिन भी आता है वो लोग एक दुसरे से इंट्रिड्यूस करवा देते हैं और विलियम कहता है कि कारा बसे कॉलेग है जो कोइंसिडेंटली वहाँ पे हाइकिंग के लिए आई थी फिर वो लोग साथ ही में ट्रेल करते हैं और यहाँ पे कारा विलियम के साथ कुछ जादा ही चिपक रही थी लेकिन लिव ये सब देके कुछ नहीं कहती है और वो चुप चाप आगे बढ़ती जाती है उसके साथ साथ गर्थ यानि की कारा का बॉइफरेंट भी चलता लगता है विलियम और कारा जान बुच कर पीछे वो जाते हैं ताकि उनको थुरा अकेला टाइम मिले वो लोग मज़े करते हुए उनके पीछे पीछे आते हैं और ये देखकर लिव बस एक स्माइल करती है और कुछ नहीं कहती लिव गर्थ से बात कर रही थी और वो लोग बात करते करते तभी वहाँ पर कारा और विल आता है फिर वो लोग एक लेग के पास बैठते हैं थोड़ी दिर रेस्ट करने के लिए और कारा जाकर अपने कप्रे उतार कर वही पर स्विम करने वाली होती है ये देखकर विल थोड़ा अनकंफिटबल फिल करता है इसलिए वो उटके जाने वाला होता है कि तभी वो पीछे उरकर कारा को देख रहा होता है और देख से देखते वो एक गड़े में गिर जाता है और उसके पैर में मोच आ जाती है जिसकी वज़े से वो चल नहीं पाता है और वहाँ से उसको वापस लानग पड़ता है लेव और कारा दोनों सोचती है कि हेल्प लाने जाएगी और गर्थ को अकेला रहने के लिए कहता है विल के साथ लेकिन वो लोग मानते नहीं है फिर सब लोग एक साथ वहाँ के इंफर्मरी में जाते हैं जहाँ पे विल की ट्रीटमेंट ये जाती है और उसको दवाई लगा कर होटेल बेजने के लिए बाहर निकाल दिया जाता है जब वो लोग ट्रील खतम करके जंगल से बाहर आते हैं तो वो देखते हैं कि विल का गारी नहीं है और उन लोगो को बिना जाते हुए भी कारा और गर्थ के साथ होटेल जाना पड़ता है अब क्योंकि विल और लिफ की गारी चोरी हो गई थी तो उनके बैग्स भी उनके पास नहीं थे इसलिए लिफ को कारा से कुछ कपरे मागने जाने पड़े पर कारा के पास कुछ भी कंफटबल नहीं थे उसके सारे ये ड्रइसेस है और लिफ को कंफटब बिल कपरे चाहिए होते हैं लेकिन विल मैनिज कर लेती है फिर वो लोग नीचे जाते हैं डिनर करने के लिए लेकिन विल कहता है कि वो लोग अलग-अलग टेबिल में बैठना चाते हैं क्योंकि वो अपने बीवी के साथ अकेले में टाइंट स्पिंट करना चाता है और वो लोग अलग टेबिल में ही बैठते हैं डिनर करते वक्त लिफ कुछ ऐसा कहती है जो सुनतर विल को बहुत गुस्सा आ जाता है और इसी में वो लिफ को कुछ उल्डा सीधा कह देती है तो लिफ को इतना बुरा लगता है कि वो उपर अपने रूम में चली जाती है बिना डिनर किये रूम में आके लिफ बहुत ट्रिंक करती है और वो निशे में सोने जाती है लेकिन उसको इतना गुस्सा आता है और वो घर में विलियम को नहीं देख पाती है और इसलिए वो बाहर दोड़ते हुए उसी जंगल में फिर से वापस जाती है वो अनिशे की मधोसी में और गुस्से में वो कुछ ऐसा कर बैठती है जो वो बहुत रिक्रेट करे की बाद में लेकिन आखिर में हुआ क्या था ये हमें तभी दिखाया नहीं जाता है हमें सीन चेंज करके पिछले दिन सुभा दिखाई दाती है जब लेव जलीन से उठती है वो ये सोचती है कि कल वो कुछ गलत कर चुकी है और वो आएने के सामने खड़ा होकर ये बोल रही है कि मैं कहा थी और क्या कर रही थी एक्चिली में वो अपनी पिछले रात की एक फॉल्स अलबाई बना रही थी जिससे की साबित हो कि उसने कुछ भी गलत नहीं किया है ऐसे वक्त पर ही विल बाहर दर्वाजे में आकर खटखट आता है निव ये दिकर बहुत डर जाती है क्योंकि उसे ये लगता है कि कल रात को उसने विल्यम को मार दिया था उसने क्लिफ से जिसको धखका दिया था उसने विल्यम का ही जैकेट पहना हुआ था और लिफ को यही लगता था कि विल्यम मर चुका है इसलिए वो अपना फॉल्स ऐलवाई बना रही थी लेकिन जब वो दर्वाजे पे विल्यम की अवाज सुनती है वो बहुत ही डर जाती ह और उसको पहली बार तो ऐसा लगता है कि वो विल का भूत है लेकिन असलियत में वो विल ही था और जब लिफ डरती हुई दर्वाजा खोलती है तब वो ये देखकर भी डर जाती है कि सच में विल वहाँ पे था लेकिन कहानी कुछ मोर लेती है विल अंदर आते ही लिफ से कॉंस्टांट माफी माँगना शुरू करती है और ये दिखकर लिफ शौक हो जाती है और बीना बताए उसको ये एक्स्पेंट करने देती है कि उसने क्या किया है और क्यों किया है और यहां से पता चलता है कि विल एक्चिली रात को कारा के साथ वक्त विताने के लिए बाहर गया था और कारा की मौत हो चुकी है अभी विल लिफ से मदत मांग रहा है कि उसे पता है कि ये जब पुलिस में ख़बर जाएगी तब ऐसा ही लगेगा कि विल नहीं ये मौर्डर किया है अपने जिन्दगे से उसको खटाने के लिए लेकिन असलियत में ऐसा कुछ नहीं है विल ने ऐसा नहीं किया है वो बार बार कहता है और माफि मांगने की कोशिश करता है और ये बोलता है कि लिफ की मदद उसको बहुत जरूरत है और ये सब देखकर लिफ अपना फायदा समझ कर उसको मदद करने के लिए राजी हो जाती है और वो लोग एक दिन पहले ही चेक आउट करने की बात करते हैं वो लोग नीचे जाके रिसप्शनिश से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि ठीक है हम बंदवस्त करके देते हैं इसके बाद विल उनसे कहता है कि उसका एक रेट कलर का जाकेट खो गया है जो उसे नहीं मिल रहा है ये सुनकर लिफ को ये पता चलता है कि कल उसने जिसको धक्का मारा था वो एक्चीली में विल नहीं कारा थी वो लोग वहां से निकलने ही वाले होते हैं कि तब ही उनको पुलिस आफिसर आके कहता है कि वो लोग नहीं जा सकते क्योंकि कारा परकर मिसिंग है और शायद उनकी डेड बॉडी मिलने वाली है ये सब सुनकर लिफ को अच्छा नहीं लग रहा था तो वो बाहर जाने वाली होती है कि तब ही विल को ऐसा लगता है कि लिफ उस पे गुस्सा है वो उसके पीछे जाके उसे बात कर रहा है और वो उससे कहता है कि सच में उसने कारा को नहीं मारा है लेकिन लिफ ऐसे नाटक करती है जैसे उसको विल पे ही शक है इसके बाद पुलिस आते हैं उनसे बात करने के लिए और वो लोग एक दूसरी के होकर अलबाई दे देते हैं तब एक खबर आती है कि कारा की एक बॉडी मिल चुकी है और उसे तुरंथ हॉस्पिटल ले जा जाता है लेकिन उसकी हालत बहुत ही खराब थी जहाँ पर हॉस्पिटल में पिछले दिन उसकी मौत हो जाती है दर गर्ट भी एक तरफ से तूट चुका था फिर जब वो लोग वापस आते हैं विल और लिफ के बीच में कुछ ठीक नहीं होता है उन्हें लगता है कि ये मामला सुलट जाएगा लेकिन असलियत में ऐसा कुछ नहीं होता है विल के ओफिस में कारा के लिए एक मेमोरियल रखा जाता है जहाँ पर जाके लिफ को बहुती गिल्ट फिल होता है और किसी के पिलिस कंप्रेट करने के वज़े से ये इन्वेस्टिकेशन फिर से शुरू होती है तब लिफ विल को बताता है कि अगर तुमको बचना है और ये मैरेज को बचाना है तो तुम्हें कारा के साथ घटी हुई सारे सबूत मिटाने पड़ेंगे यानि उन लोगों के चैट्स, वीडियोज, सब कुछ और तब विल जाके ऑफिस में चुपके से सारे चैट्स उड़ा देता है इधर लिफ भी अपनी तरफ से सारी सबूते मिटाने की कोशिश करता है क्योंकि उसे पता था कि अगर एक बार सबूत विल तक आया तो ये लिफ तक भी आय की इसलिए वो अपने तरफ से सारी सबूते मिटाने की कोशिश करती है ताकि बुलिस उसको कभी शक न करे इसके बाद क्या होता है देखने के लिए बनी रही हमारे साथ क्योंकि ये सीरीज यहीं पर खतम नहीं होती है आगे की बहुत कहानियां बाकी है और कहानी में बहुत सारी ट्विस्ट जानने के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रहे हमारे वीडियोज और अगर इस चैनल पर आप नियू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि नेक्स वीडियो आपसे छूट न जाए और ये वाले वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर दीजेगा थैंक्स पर वाचिंग भाचिंग